उत्तर प्रदेश का इटावा जन्पद यमुना नदी के तट पर स्थित है। इटावा के वर्तमान इतिहास की बात करें तो हम कह सकते हैं कि ये जन्पद राजनैतिक द्रिष्टी से पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिन के चारो और घूमता है। लेकिन यदि जन्पद के एतिहासिक प्रिष्ट भूमी की बात करें तो ये राजा सुमेर सिन के इर्द गिर्द भूमता है। राजा सुमेर सिन का किला इतावा की एतिहासिक धरोहर का महत्वपूर्ण हिस्सा है। जनपत के बाहर लोगों को इस किले के बारे में शायद ही कोई ग्यान हो। राजा सुमेर सिंध के बारे में पढ़ने की काफी कोशिश की किन्तु ऐसा लगा जैसे जिसके जो मन आया उसने वो लिख डाला। लेकिन किले के खंदहर में लिप्त इतिहास व भोगोलिक जगह को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये विभिन कालों में एक महत्वपूर्ण रंस्थली रही होगी। इसका इतिहास संभवत सन 1380 से शुरू होता प्रतीत होता है। जिसे राजा सुमेर सिंग का किला प्रचारित किया जा रहा है वह किला नहीं है बलकी सरकार द्वारा बनवाया गया विआईपी गेस्ट हाउस है। वास्तविक्ता में किला पहारियों में दवा पड़ा खंदहर है, जिसका निर्मान मध्यकाल में हुआ था। राजा सुमेर सिंग अपनी वीर्ता और नेत्रित्व के लिए प्रसिद थे। राजा सुमेर सिंग का किला प्राचीन भवन शैली से निर्मित है। इसका प्रमुख आकर्शन यमुना नदी के किनारे स्थित एक विशाल तीला है, जिस पर ये किला अवस्थित है। किला जमीनी स्तर से बहुत उचा है। पहारी पर जाकर इसके बहतरीन द्रिश्य का आनंद ले सकते हैं। राजा सुमेर सिंग के किले पर एक बारादरी थी, जिसमें ग्यारह दर्वाजे थे। इस बारादरी की वास्तुकला इतनी अद्वितिय थी कि लोग इसके जे गिंती करते समय ब्रमित हो जाते थे। राजा सुमेर सिंग के किले का निर्मान सुरक्षा के महत्व को ध्यान में रखकर किया गया था। किले में सुरक्षा की द्रिश्टी से सुरंगों का निर्मान किया गया था, जो विद्रोही और आक्रमन कारियों से बचाव के लि ये किया जाता था. ये सुरंग विशेश रूप से धार्मिक और सामाजिक कार्यों के लिए महत्वपूर्ण थी. तीले पर सरकारी गेस्ट हाउस इस एतिहासिक स्थल को जीवन्त रखने का प्रयास है. ये किला पीडियों को इसके महत्व के प्रती जागरूप करने का माध्य है.